तो घर में चल रही है दीवाली की क्लीनिंग लेकिन एक या दो दिन में सारी क्लीनिंग खतम करने की पर जाय मैं प्रेफर करती हूँ कि one by one parts में डिवाइड करके घर को क्लीन किया जाए तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपने रूम की डीप क्लीनिंग रूटीन जिस इसमें आपने देखा सबसे पहले मैंने स्टफी का बैड उठा के बाहर जाड दिया है ताकि उसकी डस्ट निकल जाए और थोड़ी देर तक मैं उसको धूप में रहने दूँगी ताकि उसका बैक्टीरिया भी मढ़ जाए और अब मैं निकाल रही हूँ अपने रूम के करट है और जहां भी मैं काम करती हूँ हर वक्त मेरे आसपास घूमता रहेगा तो बस अब मैं जा रही हूँ करटन को वशी मिशीन में डालने के लिए और करटन को मैं किस तरह से टाय करके मिशीन में डालती हूँ वो आप देख सकते हैं मेरी वीडियो में A Day of Cleaning with Me जिसका लिंक मैं description box में दे दूँगी dusting करने से पहले जितना भी possible हो समान बाहर निकाल देना चाहिए जिससे कमरे में चलना फिरना और काम करना easy हो जाता है और unnecessary चीज़ें dusting नहीं होती है कई बार आप लोग मुझसे पूछते हैं मैं कौन सा vacuum cleaner यूज़ करती हूँ तो यह Eureka Fork का vacuum cleaner है size इसका large है और इसका weight भी काफी heavy है तो जब हमने कभी height पे cleaning करनी होती है तो possible नहीं हो बाता इसके लिए lightweight vacuum cleaner ही best रहते हैं लेकिन अभी मेरे पास वो नहीं है तो हम देसी style में ही dusting करेंगे तो अभी मैंने husband को बुला था कि filters निकाल के दें मुझे AC के और साथ ही मैंने उनसे कुछ sealing की dusting भी करवाई है अब summer season peak पे होता है तो इनके filters हर 15 दिन के बाद clean करने पड़ते हैं लेकिन अब weather change हो गया है तो अब इनकी turn next summers में ही आएगी इनको निकालते वक्त बहुत ही slowly निकालें तो better रहता है क्योंकि बहुत ही बारीक dust mites होते हैं और आपकी सांस में भी जा सकते हैं इसलिए किसी और विमें इनको clean करने की बजाए इनको wash करना ही better रहता है कोई भी detergent या soap मैंने use नहीं किया है इनको wash करने के लिए simply इनको tap के नीचे ही wash किया है बस अब धूप में थोड़े इनको dry होने के लिए रख दूँगी टफी को वाक्या ही नीद आ रहे थी जैसे ही मैंने उसे sheet दी तो वो अराम से सो गया fan को clean करने के लिए किसी old pillow cover का use कर रहे हूँ जिससे की dust इसके अंदर रह जाएगी बाहर नहीं गिरेगी इस तरह से fans को clean करना मुझे काफी easy लगता है तो एक बार उसकी dry dusting करूँगी और उसके बाद wet cloth से इसको clean करूँगी AC की dry dusting husband ने कर दी थी अब मैं इसे DIY cleaner से clean कर रहे हूँ AC cleaner का use मैं पूरी room की cleaning के लिए करूँगी यहां तकी wooden material के लिए भी और इस cleaner की recipe आपको description box में मिल जाएगी Walls and roof की proper cleaning तब ही होती है जब हम paint करवाते हैं लेकिन paint हम every year तो नहीं करवाते हैं तो यही वे होता है spider webs और dust को निकालने का तो room के एक corner से लेके दूसरे corner तक मैं इसी तरह cleaning करती हुई जाओंगी bed sheet तो मुझे change करनी ही है लेकिन फिर भी bed का कुछ area मैंने old bed sheet से cover कर दिया है मैं कुछ नया कर रही हूँ ऐसा रही है आप सब भी deep cleaning शाइल इसी तरह सही करते हैं लेकिन मुझे कुछ viewers की तरफ से दिवाली cleaning शेयर करनी की request थी तो मैं ये वीडियो आपके साथ share कर रहे हूँ daily dusting में हम बहुती कम चीज़ों को cover कर पाते हैं daily एक ही area या चीज़ों को बार बार clean करना wastage of time है so make a weekly plan according to your home और deep cleaning के लिए भी अगर आप schedule बनाते हैं तो आपका घर जादा clean और organized लगेगा और organized home positivity का sign है लेकिन बस plans बनाना ही काफी नहीं है उन्हें implement करने के लिए body में energy का होना भी ज़रूरी है उसके लिए good diet और specially mind tension free होना चाहिए कुछ लोगों का कहना होता है कि हम plans तो बनाते हैं लेकिन जल्दी ही bore feel करने लगते हैं जो कि obvious भी है so change is very important loud music और rotation of work मुझे boreat से बचाता है बड़ जिस दिन मेरा relax करने का मन करता है उस दिन में इलावा cooking या dishes clean करने के और cooking में भी सिरफ खिचडी या पुलाओ इसके इलावा कुछ नहीं करती इससे next day मैं double charge होके काम पे लग जाती हूं डेली मैं अपने घर की एक window और door clean करती ही हूं लेकिन क्योंकि curtains निकाले हैं इस room के तो आज फिर से इसकी cleaning कर रही हूं उसी DIY cleaner से आपके घर की wooden things हमेशा shine करती रहें उसके लिए आप DIY polish भी बना सकते हैं जिसके लिए आपको one part vinegar लेना है और three parts लेना है olive oil दोनों चीज़ों को अच्छे से mix कर दें cleaning करने के बाद सर्फ face पे apply करें तो आप देखेंगे कि आपका wooden furniture कितना shine कर रहा है और अब मैं करूंगी अपने dressing area की cleaning जो की बिल्कुल एक corner में है और daily की चीज़ें यूज़ करने के लिए इसमें कुछ shelves या फिक काबिनेट नहीं बनी है तो इसलिए मुझे कुछ organizers का use करना पड़ता है तो सारा सामान हटाने के बाद मैं एक बार इस dressing area को clean करूंगी और उसके बाद सामान को declutter करूंगी और organizers को भी clean करूंगी वैसे normally मैं every Saturday evening time पे अपने dressing area की cleaning करती हूँ लेकिन उतनी deeply नहीं हो पाती है जितनी मैं आज करूंगी one by one में सारा सामान निकाल के organizers को भी clean करूंगी सामान निकालने का फाइदा ये होता है कि आपको पता चल जाता है कि कौन सी चीजें हैं आपकी जो फाल्दू की इसमें पड़ी हुई है तो उनको आप declutter कर सकते हैं इन organizers में मेरा कुछ makeup और makeup brushes के इलावा lotion sunscreens बगरा ही होते हैं और कुछ छोटे छोटे earring या ऐसी bangles होती हैं जो मैं shopping या आसपास कहीं जाने के लिए wear करती हूँ normally घर में मैं कोई भी ornament नहीं पहनती हूँ कभी अचानक आप मेरे घर आ जाएं तो most of the time में आपको pajamas में ही मिलूँगी अचानक लुड़ी तुब जा लुड़ी तुब जाएं पो आएं आएं ड्रॉर के लिए मेकप और्गनाईजर मैंने खुद बनाया है इसके लिए मैंने एक वेस्ट ट्रे का यूज़ किया है जिसको कवर करके कार्डबोर्ड के डिवाइडर्स लगा दिये है और हर चीज़ को एक अलग कॉलम में रखा है लेकिन उसके बावजूद आप देख सकते है समान यहां वहां रखा जाता है तो अब हर चीज़ को उठाओ ठाके मैं एक बार क्लिनिंग कर दूँगी और वापिस से सेट कर दूँगी और इतना समान जो वेज था इसे मैं निकाल के फैंक रही हूँ इलेक्टिकल बोर्स को मैं हमेशा कॉलिन से ही साफ करती हूँ डिरेक्ट स्प्रे ना करें लेकिन आप माइक्रो फाइबर क्लॉथ पे स्प्रे करने के बाद इससे अच्छे से साफ कर सकते हैं टॉप एरियस की डस्टिंग मेरी हो चुकी है तो अब ये शीट में निकाल रही हूँ रूम की क्लीनिंग आगे बढ़ रही है और कर्टन भी मेरे सूख रहे हैं तो इसके बाद मैं इनको आइरन करने करी देख के आऊंगी अब लगे हाथ में बैड साइड ड्रॉड को भी क्लीनिंग कर रही हूँ इसमें मेरे कुछ पैंस, ठिक क्रीम, नाइट क्रीम, माउथ फ्रेशनर्स, लिप बाम, माइक्रोफोन, इयरफोन और मल्टि वाइटमिन्स होते हैं अगर आप भी अपने ड्रॉड में इस तरह पैंस रखते हैं तो प्लीज उन्हें एक बार चेक कर ले मेरी तरह आपके पास भी बहुत सारे ऐसे पैंस निकलेंगे जो की काम नहीं करते उन्हें निकाल के स्पेस खाली की जा सकती है और नीचे वले कैबिनेट में एक बॉक्स रोस्टर चना और एक डजेस्टिब बिस्किर का मैं ज़रूर रखती हूँ ताकि काम करते करते जब कभी आपको भूक लगे तो आपके पास इन हैंड हैल्दी आप्शन्स हों इसके लावा इसमें लैपनॉख चारजर, मेरी एक डाइरी और कुछ बॉक्स होती हैं और कोइन के इलावा ये सारा समान है जो फैंकने वाला है क्योंकि जिन चीजों को आप यूज नहीं करते हैं उन्हें फैंक देना ही बेटर होता है चाहे फिर आपका कोई पुराना phone हो या फिर earphone इस room को clean करने के लिए मुझे 4 घंटे आराम से लग गे थे इसलिए मैंने सुबा breakfast और lunch बना के ही काम शुरू किया था ऐसा कोई भी काम शुरू करने से पहले आप breakfast heavy कर लें तो बेटर रहेगा और अगर आप मेरी तरह early उठते हैं तो breakfast के बाद एक छोटा सा nap लेने के बाद भी काम शुरू किया जा सकता है इससे काम के दोरान आप tired feel भी नहीं करेंगे और आपको नीन भी नहीं आएगी AC filter सूख चुके हैं तो चलिएने लगा लेते हैं अब स्टफी के बैट को भी में एक बार वैक्यूम कर रही हूं जिसे की dust और pet hair दोनों निकल जाएंगे बैट को side अटाके इसकी back को मैंने अभी एक हफता पहले ही clean किया था तो आज वो काम में नहीं करूंगी पाकि इसका front part तो आपने देखा मैंने clean कर ही दिया है तो बस अब मैं sheet बिचाऊंगी और ये काम complete हो जाएगा रूम में जाड़ू तो मैं लगा ही चुकी हूँ तो अब मैं लगा रही हूँ पोच्छा तो walls, roof और हट चीज के साथ साथ मेरा floor भी clean हो जाएगा floor मेरा clean हो चुका है तो चलिए अब हट चीज को वापिस उसकी जगा पे रख देते हैं curtains उतार के wash मैं कर देती हूँ लेगिन उन्हें वापिस लगाने की tension मैं नहीं लेती उसकी tension लेते हैं Mr. Udhepartab Singh और मेरे husband husband office से आए और साथ ही मेरे curtains भी iron होके आगे थे तो मैंने कहा ठीक है कपड़े change करने के बाद पहला काम ये कीजिए और उसके बाद हम dinner करते हैं ताकि उन्हें भी कुछ room cleaning और contribution की feeling आए chairs को clean करना मैं भूल गई थी तो ये काम भी मैंने उदे से करवाया कि जाओ clean करो और वापिस लाके यहां पे रखो और हो गया सब काम खतम वीडियो का end करूंगी एक quote के साथ तकदीर बदल जाती है जब जिन्दगी का हो कोई मकसद वरना उम्र कट जाती है तकदीर को इलजाम देते देते see you in the next video till then bye take care and stay healthy